नमस्कार दोस्तों, Ro filter support में आपका स्वागत है। तो दोस्तों आज मैं आपको जो दिखा रहा हूँ, ये देखिए, ये है कुआं, हमारे खेत का कुआं है दोस्तों, ये देखिए। और मैं अभी मेरे गांव से बात कर रहा हूँ। आपको मैं बताना ये चाहता हूँ कि कुएं में जो water दिख रहा है, देखिए पानी जो दिख रहा है, ये पूरा की पूरा नीला सफ़ेद और बहुत ही pure water है दोस्तों, ये natural pure water है। और ये water कहाँ से आता है मैं आपको दिखाता हूँ। ज़मीन से तो आता ही है नीचे से, लेकिन साइड में आप देख सकते हैं, ये देखिए साइड में पानी है खेत में, ये देखिए पूरा बारिश का पानी है ये। और ये और ये पानी के और ये हमारे कुएं के बीच में एक बांध है देखो दोस्तों, ये देखिए। और ये बांध में से होकर पानी ये इधर आ रहा है, मतलब कहाँ से होकर, ये जो आपको ये देखिए पत्थर जो दिख रहे हैं, ये देखिए पत्थर जो दिख रहे हैं, ये पत्थरों में से होकर, मतलब यहाँ से, ये देखिए मैं आपको अच्छी तरह से दिखाता हूँ, नीचे जाके दिखाता हूँ। ये देखिए ये जो पत्थर है, ये देखिए ये ये जो पानी दिख रहा है, ये देखिए ये पानी इतना सफ़ेद है कि कैमरे में भी मेरे कैप्चर नहीं हो रहा है दोस्तों। और यहाँ से होकर, मतलब इस मिट्टी में से होकर ये पानी इस साइड में आ रहा है। अगर दोस्तों ऐसे पानी को आप आरो वाटर प्यूरीफायर लगाते हैं तो ये कितनी नाइंसाफ़ी है दोस्तों, क्योंकि नेचुरली pure water है, अल्कलाइन water है, मिनरल water है, दुनिया का सबसे बेहतरीन पानी दोस्तों यही पानी है। तो मेरी एक रिक्वेस्ट है गांव वाले लोगों को कि आप आरो वाटर प्यूरीफायर मत यूज़ करिए, क्योंकि ये पानी पहले से ही फिल्टर्ड, natural फिल्टर्ड water है दोस्तों। आपको दिखाता हूँ, ये देखिए नज़दीक से दिखाता हूँ थोड़े और आगे जाता हूँ मैं। ये देखिए यहाँ से होकर मैं यहाँ जा रहा हूँ और ये पानी देखिए, ये पानी देखिए, तो इससे अच्छा पानी आप कहाँ भी नहीं पी सकते दोस्तों। ये बहुत ही अच्छा और बहुत ही ट्रस्टेड water है, natural ट्रस्टेड water है दोस्तों। तो ये देखिए यहाँ मछलियाँ है, आपको मछलियाँ भी दिखा देता हूँ। ये देखिए मछलियाँ, तो इस नहर की मछलियाँ इस पानी के अंदर जो अनवांटेड कीटाणु आते हैं, इसके अंदर कुछ जो भी हमारे बॉडी के लिए रिक्वायर्ड नहीं है ऐसी चीज़ आती है, तो उनको खा जाती है। मतलब ये भी एक तरह का फिल्टर ही है दोस्तों। आपको अच्छी तरह से समझ में आया होगा कि गांव का जो पानी है बहुत ही बेहतरीन पानी है, इसको फिल्टर की ज़रूरत नहीं है दोस्तों। मैं आपको पी के दिखाता हूँ, ये देखिए अभी बहुत ही अच्छा और टेस्ट, इतना बेहतरीन टेस्ट दोस्तों मैंने अभी तक नहीं देखी है। मैंने पीने के लिए कुछ लाया नहीं, इसलिए मेरे हाथ से ही पीना पड़ रहा है मुझे। ये देखिए तो दोस्तों ऐसा पानी दुनिया में किधर भी नहीं मिलने वाला है। ॲमेझॉन के जंगलों से लाया हुआ पानी जैसा लगता है, ऐसा मुझे इसका फीलिंग हो रहा है दोस्तों। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you.